हेलो my dear student, मैं सुधीर आप सभी का स्वागत करता हूं CMC INDORE के ऑफिशियल YOUTUBE Channel पे। जैसा कि बच्चों हम सभी जानते हैं कि हम लोग रूट रूट वर्ड की सीरीज स्टार्ट किए हुए हैं, जिसमें पहला सेशन मैंने ले लिया है और उसमें हम लोगों ने डिस्कस किया था कि कैसे वर्डों को याद करें। ठीक बच्चे, तो हम लोगों ने डिस्कस क्या किया था बच्चे कि ऑटो की मीनिंग क्या होती है, जिसका मतलब सेल्फ होता है, ठीक है। बायो की मीनिंग क्या होती है, जिसका मीनिंग होता है क्या, लाइफ, और बायो से रिलेटेड सारे वर्ड्स की मीनिंग भी क्या आती है बच्चे, लाइफ आती है। फिर हम लोगों ने डिस्कस किया था ग्राफ को, कि किसी भी वर्ड में ग्राफ लगा हो तो उसका मतलब होता है लिखना, कुछ लिखने से रिलेटेड होता है। और फिर हम लोगों ने एक डिस्कस किया था लॉजी। आज हम उसी को आगे बढ़ाएंगे बच्चे, रूट वर्ड की सीरीज़ को, और ये हमारा सेकेंड होगा सेशन, और बहुत ही अच्छा वे है किसी भी वर्ड्स को तैयार करने का। फिर से वही काम करेंगे हम लोग, क्या करें, एक कैटेगरी बना लें जिसमें हम डिस्कस कर पाएंगे। ये फर्स्ट हो जाएगा, और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि यहाँ पर हम क्या करेंगे, अपने रूट्स को लिखेंगे। ठीक बच्चे, ये हमारा रूट वर्ड होगा। Then यहाँ ये सी इसमें हम समझेंगे क्या, मीनिंग को, कि उनकी मीनिंग क्या है। Then we discuss about example. ठीक बच्चे, तो उन पे बेस्ड कुछ एग्जाम्पल्स हम देख लेंगे कि इस पे बेस्ड हमारे कौन-कौन से एग्जाम्पल्स हो सकते हैं। ठीक, तो आज का जो पहला वर्ड होगा बच्चे, आ, हमारा वर्ड है anthrope. It's a very common word. और बच्चों आज की जो सरप्राइजिंग चीज़ है वो ये है कि जैसा कि हम लोगों ने पिछले वीडियो में किया था कि हम लोगों ने केवल रूट वर्ड पढ़ा था, ठीक है, और वोकैब को याद किया था, लेकिन उसका यूटिलाइजेशन हमने नहीं देखा था। आज हम उसका यूटिलाइजेशन भी देखेंगे। लास्ट में हम क्या करेंगे, कुछ क्वेश्चन डिस्कस करेंगे आपसे जो बेस्ड क्या होंगे, इन रूट वर्ड्स पे होंगे, कि इन रूट वर्ड्स पे अगर कोई क्वेश्चन बना हमारे एग्जाम में तो उनको हम कैसे सॉल्व करें। ठीक बच्चे, और एक चीज़ देखिएगा कि मैंने कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी लिया है कि ये रूट वर्ड कितने यूजफुल हैं। अगर वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन की बात की जाए तो 95% क्या होंगे, वन वर्ड कवर हो जाएंगे हमारे केवल किससे, रूट वर्ड से। ठीक बच्चे, ओके, तो लास्ट में क्वेश्चन डिस्कस करेंगे आज के। तो पहला मैंने बोला root word, anthrop, first word है ये हमारा, और इसकी मीनिंग क्या होती है पहले हम इसे समझेंगे। एंथ्रोप की मीनिंग होती है बच्चे ह्यूमन, जिसे आप बोल सकते हैं मैनकाइंड भी।
ठीक बच्चे, अब इससे बने हुए सारे वर्ड्स का मतलब क्या हो जाएगा, जितने भी हमारे वर्ड होंगे उसका मीनिंग कहीं ना कहीं ह्यूमन से रिलेटेड होगा, ठीक है, मानव जाति से। जैसे फर्स्ट वर्ड हम लेते हैं, इसका मतलब होता है, जैसे फर्स्ट वर्ड है एंथ्रोपोलॉजी, और as you know logy it means study और साइंस। जैसे सोशोलॉजी, सिस्मोलॉजी, जूलॉजी, ऐसे बहुत सारे वर्ड हम लोगों ने पिछले लेक्चर में देखा था, ठीक बच्चे। तो एंथ्रोपोलॉजी की अगर हम बात करें तो एंथ्रोप का मतलब क्या होता है बच्चा? मैनकाइंड, और लॉजी इट मींस स्टडी। तो हम क्या बोल पाएंगे इसको एक वर्ड में, स्टडी ऑफ मैनकाइंड, ठीक है। जब हम क्या करते हैं, मानव जाति को या ह्यूमन को स्टडी करते हैं उसी को, और ये एक सब्जेक्ट है और हम अपने क्या करते हैं एजुकेशन में पढ़ते भी हैं, जिसको हम बोलते हैं मानव विज्ञान, ठीक बच्चे। ऐसे ही हमारा दूसरा वर्ड हो जाएगा, नेक्स्ट वर्ड हमारा है एंथ्रोपॉइड। अब इसे समझिए बच्चे क्या होता है, एंथ्रोपॉइड क्या होता है, जिस भी वर्ड में आई लग जाए, ठीक है, I D लग जाए, इसका मीनिंग होता है अलाइक, एक जैसा, ठीक है, लाइक कह सकते हैं हम लोग, किसी के जैसे के बारे में बात करते हैं हम लोग, ठीक बच्चे। तो अगर बोला जाए कि कोई ह्यूमन के जैसे हैं, ठीक है, तो उनको हम क्या बोले, एंथ्रोपॉइड। जैसे चिल्पैंसी आपने एक जानवर देखा होगा, वो शेप में कैसे होते हैं, आ, हमारे ह्यूमन के जैसे होते हैं, तो हम उनको बोलेंगे क्या, एंथ्रोपॉइड, जिसका शेप क्या हो, हमारे मानव जैसा होता है, मानव जैसे। जैसे हम लोग बोलते हैं जियोइड, तो जियोइड का मतलब क्या होता है बच्चे, तो जियोइड मीन्स होता है जो पृथ्वी जैसा ग्रह दिखे, उसको हम क्या बोल पाएंगे, जियोइड बोल पाएंगे, ठीक बच्चे। आगे हम बढ़ेंगे इसी में, एक वर्ड होता है एंथ्रोफोबिया, ठीक बच्चे। अगर बच्चे हम बात करें anthrophobia, phobia is a very common word, as you know it's called fear, ठीक है, डर की बीमारी को हम बोलते हैं। तो एंथ्रोफोबिया क्या हो जाएगा, मानवों से डर। जब हम क्या करते हैं, uh, डरने लगते हैं मानवों से, ठीक है, उस फीलिंग को, उस फियर को हम बोलते हैं एंथ्रोपॉइड, ठीक बच्चे। एक वर्ड है, uh, कुछ नए वर्ड्स भी हम डिस्कस कर ले जाएंगे इसमें, आप बताइएगा इसका मीनिंग क्या है, मैं थोड़ा सा टाइम भी लूंगा। एक वर्ड को हम बोलते हैं लैकेंथ्रोपिस्ट। लैकेंथ्रोपिस्ट का मतलब क्या होता है बच्चे, ये देखिएगा, एक चीज तो क्लियर कर रखिएगा, एंथ्रोप वर्ड आया है और किसी भी वर्ड में I S T लग जाए तो इसका मीनिंग होता है पर्सन को डिनोट करता है, इट्स डिनोट कॉमन नाउन, और ये एक पर्सन नाउन, पर्सन को डिनोट करता है व्यक्ति को। तो लिंग बोला लाइकोथेरेपिस्ट का मतलब क्या हो जाएगा, बताएं, सोचें।
यस, देखिए इसका मतलब होता है a human that is turn into a wolf is called lycanthropist. ठीक बच्चे, ऐसे मानो जो वुल्फ भेड़िए में कन्वर्ट हो जाते हैं, बदल जाते हैं। बहुत सारे मूवीज हम लोगों ने हॉलीवुड देखा है जिसमें क्या होता है, मानो क्या होता है अभिशापित हो जाता है और वो क्या होता है, चेंज होता है किसमें, वुल्फ, भेड़िए में परिवर्तित हो जाता है। The wolf movie देखा होगा, ऐसे बहुत सारे मूवीज बने हैं जिसमें क्या होता है, मानो ही वुल्फ बन जाता है जब भी अमावस की रात आती है या कुछ ऐसा दिखाया जाता है ना उसमें, तो उसी, आ, उस वर्ड को या उस इंसान को हम क्या बोलते हैं, लाइकनथ्रोपिस्ट। क्लियर हो रहा है? ओके, एक और हम वर्ड इसमें डिस्कस करेंगे आपसे। इस वर्ड का भी मतलब बताइएगा क्या होता है, एंथ्रो, ठीक है, एंथ्रोपोलोग्लॉट, ठीक है, एंथ्रोपोलोग्लॉट ये बना है। और ये वर्ड अगर ध्यान से देखें, एंथ्रोप यहाँ पे लिया गया है, एंथ्रोप इट्स कॉल्ड मैनकाइंड। और ग्लॉट का मतलब क्या होता है बच्चे, बेसिकली इसका मतलब टंग होता है जिसका मीनिंग लैंग्वेज से लेना देना है। अगर ध्यान से देखें तो एक वर्ड हम लोग डिस्कस करते हैं पॉलीग्लॉट, जिसका मतलब होता है नोइंग और यूजिंग सेवरल लैंग्वेजेस। ठीक है, ऐसे लोग जो क्या होते हैं, बहुत सारे लैंग्वेज का यूज करना जानते हैं या अंडरस्टैंड कर सकते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं पॉलीग्लॉट। ठीक है, तो ये पॉलीग्लॉट का मतलब लैंग्वेज से लेना देना, बेसिकली टंग है, वोकल कार्ड के लिए इसका यूज किया जाता है। आवाज निकाल सकते हैं, समझ सकते हैं किसी भी आवाज को। तो बेटा यहाँ पर आप समझ सकते हैं ना क्या है एंथ्रोपोलोग्लॉट का मतलब क्या हो जाएगा, तो एंथ्रोपोलोग्लॉट का मतलब होता है a bird which has a tongue like human. ठीक है, ऐसे बर्ड जिसका जो टंग होता है, जीभ, वो कैसे होता है, मानव जैसा होता है। ठीक है, ऐसे एनिमल को हम बोल सकते हैं। बहुत सारे ऐसे एनिमल हैं जिनके जीभ कहते हैं कि वो मानव की तरह बोल सकते हैं। आपने देखा होगा पैरट हमारे घर में होते हैं, तोते, कई बार वो पूरा उच्चारण बहुत अच्छे से करते हैं जैसा ह्यूमन बीइंग करते हैं हमारे। ठीक है, ह्यूमन की तरह लगेगा, वो रामचरितमानस भी पढ़ते रहेंगे। तो इस तरीके के बर्ड्स के लिए इस वर्ड का यूज़ किया जाता है। और भी बहुत सारे वर्ड हैं नीचे हम यूज़ करेंगे इसका एंथ्रोप का। ठीक बच्चे, तो ये पहला वर्ड हमने देख लिया किससे, एंथ्रोप से। इस रूट वर्ड से रिलेटेड कितने वर्ड हम देख सकते हैं। नेक्स्ट हम बढ़ेंगे आगे कि हमारा नेक्स्ट वर्ड है गायनी, और इसी को हम बेटा बोलते हैं क्या है, गायनिक भी बोलते हैं। ठीक है, और इसका मीनिंग जो होता है वो क्या होता है आप जानते हैं, वुमन, औरत। ठीक है, महिलाओं के लिए इसका यूज किया जाता है। और इसका जो सबसे अच्छा वर्ड बनता है जो सभी जानते होंगे, एक वर्ड हम यूज करते हैं इसके लिए, गायनेकोलॉजी।
ठीक बच्चे, गायनकोलॉजी का मतलब क्या होता है? बोला जाता है study of women disease is called gynaecology, ठीक है, स्टडी, ठीक है, बोला गया कि ऐसा विज्ञान जो इस, अ, वुमेन के डिजीज को डिस्क-, अ, क्या करता है, डिस्क्राइब करता है, ठीक है, या अध्ययन करता है, उसको हम बोलते हैं गायनकोलॉजी। और जो इसको स्टडी करता है उनके लिए इस वर्ड का यूज किया, किया जाता है गायनकोलॉजिस्ट। आईएसटी लगा दीजिए, ये क्या बन जाएगा बच्चा? गायनकोलॉजिस्ट, जिसको हम लोग बोलते हैं one who studies women disease is called gynaecologist, ठीक है, अ, जिसको महिला रोग विशेषज्ञ भी बोलते हैं, एक्सपर्ट जिसको हम आप बोलते हैं, जैसे गायनकोलॉजी, कार्डियोलॉजी, डर्मेटोलॉजिस्ट, ठीक है। तो जब जैसे वाई लगेगा ये क्या करता है, एब्स्ट्रैक्ट नाउन को डिनोट करता है, और आईएसटी किसी पर्सन को डिनोट करता है, ये कॉमन नाउन होता है बच्चे, ठीक है। ओके, अब इसी से एक वर्ड, अ, और आएगा, बहुत अच्छा वर्ड है ये भी, आपने सुना होगा, अ, गायनार्की। और आप ये मत समझिए कि हम एक वर्ड पढ़ा रहे हैं, आप उस रूट को क-, क्या करिए, ट्रेस करिए, उसकी वजह से आप बहुत सारे वर्ड तैयार कर पाएंगे। आपने अगर ध्यान से देखा होगा तो गायनी मतलब आप जानते हैं कि वुमन होता है, और आर्की का मतलब होता है रूल, गवर्नमेंट, ठीक है, शासन करना। जैसे आपने जाना होगा कि हम बात करते हैं मोनार्की, ठीक है, तो मोनो का मतलब बेटा होता है सिंगल, ठीक है, तो मोनार्की का मीनिंग क्या हो जाएगा, जब हम राजतंत्र की बात करें, सिंगल लोग शासन करते हैं, उसी को हम मोनार्की कहते हैं, ठीक है। और यहाँ पे गायनार्की है तो इसका मतलब था गवर्नमेंट बाय वुमन, ठीक है, government by women is called gynarchy, कि महिलाओं के द्वारा किए गए शासन को हम ही क्या बोलते हैं, गायनार्की बोलते हैं बच्चे, ठीक है। जैसे एक वर्ड आपने अगर जानते होंगे कि जहां पर पिता ही प्रभुत्व, मतलब पिता ही प्रधान होता है जिस परिवार में या जिस सोसाइटी में, उसको हम बोलते हैं पैट्रियार्की, आर्की इस वर्ड फिर से आएगा। और जहां पे माताएं प्रधान होती है उसको हम बोलते हैं मैट्रियार्की, ठीक है। और हम अगर सर्वत्र शासन की बात कर रहे हैं तो उसको हम बोलते हैं पैनार्की। तो आर्की वर्ड जान लीजिए, आर्की का मतलब क्या होता है बच्चा, शासन करना। क्लियर हो रहा है? ओके, इसी से और हम कुछ वर्ड, अ, देख सकते हैं यहाँ पे। आपने बच्चा जा, आप जानते होंगे एक होता है मोनो जिनी, ठीक है, मोनोजिनी इसको बोलते हैं, अ, सिंगल पत्नी के लिए इसका यूज किया जाता है, जिस सोसाइटी में केवल एक पत्नी को रखा जाता है। जैसे हम लोग बोलते हैं कि, अ, one who has, uh, one wife at a times, ठीक है, जिसके पास या जिस सिस्टम में केवल एक पत्नी रखने का रिवाज होता है उसको हम मोनोजिनी कहते हैं। और जिस सोसाइटी में एक से अधिक पत्नी रखने का रिवाज हो जाएगा तो बच्चा क्या बोला जाएगा, पोलोजिनी। और जो व्यक्ति रखेगा तो उसको जिनिस्ट बोलेंगे, पोलोजिनिस्ट। जैसे one who has more than one wife at a time, is called polygynist, ठीक है, जिसको हम बहुपत्नी भी कहते हैं, ठीक है। और ये, आ, जैसे हिंदूज में क्या होता है, केवल एक मैरिज के लिए लीगल माना जाता है, सेकेंड मैरिज तब तक आप नहीं करते जब तक आपका डिवोर्स ना हो जाए, ठीक बच्चे। तो ऐसे बहुत सारे वर्ड हैं जिसको हम डिस्कस कर सकते हैं। तो इसमें पोली का मतलब क्या होता है बेटा, मेनी, और गायनी मतलब क्या, औरत। जब एक से अधिक औरत हम रखें कितना आसान हो पा रहा है, ठीक है। हमने पॉलीग्लाट बताया था, जब आ, बहुत सारे लैंग्वेज को लोग समझते हैं। और मोनो का मतलब सिंगल होता है, जब एक पत्नी को ही रखे, एक वुमेन को रखता है, ठीक है, तो उसको हम लोग बोलते हैं मोनोगैमी, ठीक है। तो इस तरीके के बहुत सारे वर्ड हो सकते हैं जिसमें हम डिस्कस कर, कर सकते हैं, ठीक है। ओके बच्चे, एक और वर्ड लास्ट में देख लीजिएगा, एक वर्ड होता है गाइनकोपैथ। अच्छा, पैथ का मीनिंग क्या होता है बच्चा, डिजीज होता है, ठीक है। और गायन की, गायन का मतलब क्या होता है, विमेन। तो ऐसे आ, बोला जाता है कि ऐसी डिजीज जो केवल स्पेसिफिक विमेन के लिए यूज किया जाता है, उस डिजीज को हम बोलते हैं गाइनकोपैथ, ठीक है। लेकिन स्टडी को हम क्या बोलेंगे, गाइनकोलॉजी। जब हम स्टडी करेंगे गाइनकोलॉजी और डिजीज की बात करेंगे तो गाइनकोपैथ शब्द का यूज किया जाता है। ये बहुत अच्छे से खेलता है हमारा एग्जामिनर इन दोनों वर्ड्स के बीच में। आगे हम देखेंगे कुछ क्वेश्चन में ऐसे फंसाने वाले क्वेश्चन भी आ जाएंगे, ठीक बच्चे। ओके, I hope आप अंडरस्टैंड कर पाए होंगे इन दोनों रूट वर्ड को कि एंथ्रोप और ये गाइनी वर्ड, ठीक है बच्चे। अब हम आगे बढ़ जाएंगे नेक्स्ट रूट की तरफ और फिर से हम क्या कर सकते हैं, कैटेगराइज कर सकते हैं, ठीक बच्चे। ओके, नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है बच्चा, नेक्स्ट वर्ड है फाइल, ठीक है। इसको हम फील बोलते हैं और इसी को हम फाइल बोलेंगे, लेकिन फाइल किसी पर्सन के लिए यूज किया जाता है और फील किसी स्टेट, अवस्था को बताता है। इसकी जो मीनिंग होती है बच्चे वो क्या होता है, लव, ठीक है। लव के लिए इस वर्ड का यूज किया जाता है। इतना जगह लेने की जरूरत नहीं आई होप, ये इनफ है इसके लिए, ठीक। और आप जानते होंगे, और इसी को हम फिलो शब्द से भी यूज कर पाते हैं। इन तीनों ये हैं एक ही रूट वर्ड, अलग अलग बन जाते हैं, ठीक है, क्योंकि कोई अवस्था बताता है, कोई पर्सन को डिनोट करता है, और ये भी क्या होता है, दोनों के लिए यूज कर लिए जाते हैं। और इनका एक ही मतलब होता है कि लव, लव ये एडमायर करना, प्रशंसा करना किसी का, ठीक बच्चे। अब इससे कितने सारे वर्ड बनाए जा सकते हैं वो हम देख लेते हैं। पहला ही वर्ड बन जाएगा, अगर हम दोनों पिछले वाले रूट वर्ड को लेकर यहाँ पे एक वर्ड क्रिएट करें तो पहला वर्ड क्या बन जाएगा बच्चा, फर्स्ट वर्ड हो जाएगा फिलेंथ्रोप, ठीक बच्चे, बोला जाता है one who love mankind is called philanthrope. बोला जाता है वह जो मानव जाति से प्रेम करता है उसे एक शब्द में हम बोलते हैं फिलैंथ्रोप। ठीक है, नेक्स्ट वर्ड हमारा हो जाएगा बच्चे क्या, फिलोजिनिस्ट। और फिलोजिनिस्ट का मतलब बच्चे क्या होता है, वन हु एडमायर्स विमेन या one who love women is called philogynist. ठीक है, जो महिलाओं से प्रेम करे। प्रेम का मतलब निगेटिव सेंस में नहीं बच्चे, यहाँ पे, यहाँ पे पॉजिटिव सेंस में जो महिलाओं का आदर करे, प्रशंसा करे, उनकी कामों को अप्रिसिएट करे, उसको हम बोलते हैं फिलोजिनिस्ट। लेकिन जिसके बारे में आप अभी सोच रहे हैं उसको हम नेक्स्ट इसी वर्ड से बनता है, उसको हम बोलते हैं बेटा फिलैंडरर। ठीक है, फिलैंडरर का मतलब ये होता है दिलफेक आशिक, इसको हिंदी में हम बोलते हैं। ठीक है, ऐसे लोग जो किसी विमेन को पसंद, मतलब बेसिकली वो क्या करते हैं, आ, दिलफेक मतलब समझ पा रहे होंगे कि कहीं भी जाते हैं और उनको तुरंत क्या हो जाता है, प्यार हो जाता है। गए शादी में कहीं पे, वहाँ पर प्यार हो गया उनको, पड़ोस में गए वहाँ पे प्यार, क्लासरूम में आए तब प्यार, कितना प्यार उनको होता है पता ही नहीं चल पाता है। <laughs> तो ऐसे ही लोग हमारे कौन होते हैं बच्चे, फिलैंडरर। ठीक है, दिलफेक आशिक जिसको हम बोलते हैं। तो ये तो निगेटिव एस्पेक्ट में हम बात करेंगे फिलैंडरर का, और इसी को फिलैंडर भी बोलते हैं हम। और लेकिन फिलोजिनिस्ट क्या होता है, ये रिस्पेक्ट वाला वर्ड है, जब महिलाओं के लिए रिस्पेक्ट अप्रिसिएशन निकले। ठीक बच्चे, ओके, आगे हम बढ़ जाएंगे एक नेक्स्ट वर्ड की तरफ। जब हम केवल मेल पर्सन के लिए रिस्पेक्ट या प्रेम दे तो उसको हम एक शब्द में क्या बोलते हैं, उसको हम देख लेते हैं। तो उसको बोला जाता है एंथ्रोफाइल। ठीक है बच्चा, एंथ्रोफाइल का मतलब ये होता है, जैसे फाइल जैसे नाम मैंने बताया, ये किसको डिनोट करता है, पर्सन को, जो आ, क्या करता है, एंड्रो। ठीक है, तो एंड्रॉयड यहीं से बना हुआ है, इसका मतलब मेल होता है बच्चा, मेल पर्सन के लिए इसका यूज किया जाता है। तो एंड्रोफाइल का मतलब होता है one who loves male person. ठीक है, जो क्या करते हैं मेल पर्सन से, पुरुष जातियों से क्या करते हैं, प्रेम करते हैं, उनको रिस्पेक्ट देते हैं। ठीक है, तो उनके लिए एंड्रोफाइल, और जो महिलाओं को रिस्पेक्ट देते हैं उसको फिलोजिनी बोलेंगे। ठीक है, ओके, नेक्स्ट वर्ड अगर हम आगे बढ़ें, इसी फील शब्द को आगे अगर हम बढ़ाएं तो बहुत सारे वर्ड बन जाएंगे। जैसे अगर हम बोलते हैं फिलोसॉफी। ठीक है बच्चा, अब यहां पर एक चीज और सीखने वाली चीज है, एक रूट यहां पे काम कर रहा है, कौन सा, सॉफी। और बच्चा सॉफी का मतलब होता है आ, क्या, विजडम, ज्ञान। ठीक बच्चे, अगर हम फिलोसॉफी की बात करें, ऐसे लोग जो केवल तर्क की बात करते हैं, मतलब बहुत आप कुछ भी पूछेंगे तो वो अपना तर्क लगा के बताते हैं। बेसिकली इसको हिंदी में बोलते हैं, फिलोसॉफी को बोलते हैं दर्शन शास्त्र। ठीक है, और जो दर्शन शास्त्र पढ़ते हैं, ठीक है, उनको फिलोसोफर बोलते हैं। क्लियर? ई आर लग जाता है तो बन जैसे कैरियोग्राफी, कैरियोग्राफर, ठीक है। ई आर भी क्या करता है, किसी वर्ड को पर्सन में डिनोट करता है, पर्सन को डिनोट करता है। तो यहाँ पे फिलोसॉफी हो जाएगा, ठीक बच्चे। अब ऐसे ही बहुत सारे वर्ड आप याद कर सकते हैं। शॉफी, ठीक है, ये वर्ड आगे जाके बहुत सारा कनेक्ट हो जाएगा, बहुत सारे वर्ड इससे बने हुए आप देख ले जाएंगे। और कुछ वर्ड हम देख सकते हैं बच्चे इसमें कि सॉफी से कौन-कौन से और भी वर्ड हो सकते हैं। जैसे आपने सुना होगा एक वर्ड, जानवरों से अगर प्रेम किया जाए तो हम क्या बोल सकते हैं इसके लिए, जब किसी जानवरों के लिए तो हम उसको बोलते हैं जू फाइल, ठीक है, क्या बोलते हैं बेटा, जू फाइल, ठीक है। और किसी जू का मतलब ही होता है एनिमल, ठीक बच्चे। और अगर किसी फॉरेनर के प्रति हमारा अट्रैक्शन हो तो उसको हम क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं जेनोफाइल, ठीक बच्चे। जेनोफाइल, ये जो एक गाड़ी आई थी जाइलो, ठीक है, यहाँ पे एक्स का जो प्रोनाउंसिएशन होता है वो क्या ज होता है, ठीक। तो जेनोफाइल बोल सकते हैं वन हु अट्रैक्ट और एडमायर फॉरेनर और foreign things is called xenophile, ठीक बच्चे। ओके, नेक्स्ट अगर हम आगे बढ़ें इसी फेज में तो बहुत ही अच्छा वर्ड आएगा। हम मैं अब आ, क्या करूंगा, आपको कंफ्यूज करने की कोशिश करता हूं। तीन वर्ड हैं जिसके साउंड करीब करीब एक है, लेकिन तीनों का मीनिंग अलग हो जाएगा। एक वर्ड है सीनोफाइल, ठीक है बच्चा, और नेक्स्ट वर्ड हो जाएगा साइनोफिलिस्ट, ये वर्ड हो जाएगा, और एक वर्ड हो जाएगा सीनोफाइल, ठीक बच्चे। ये तीन वर्ड है, जैसा कि साउंड आप देख पा रहे हैं, सीनोफाइल, साइनोफाइल, साइनोफिलिस्ट और सीनोफाइल। अब इसके बीच का डिफरेंस बताइए मुझे, क्या तीनों वर्ड्स में कोई भी डिफरेंस है बच्चे? लग रहा है? लग रहा होगा, पता नहीं चल पा रहा होगा, ठीक है। चलिए मैं क्लियर कर देता हूं। देखो बेटा, ये सीनो सिनेमा से रिलेटेड है, याद रख लीजिएगा, ठीक है। तो बोलते लवर ऑफ फिल्म और मूवीज is called cinephile, ठीक है। जो मूवीज फिल्मों को देखने देखना बहुत पसंद करते हैं उन्हीं को हम सिनोफाइल करते हैं, सी I N O, ये वाली स्पेलिंग हो जाएगी, ठीक है, ओके। और साइनोफिलिस्ट क्या होता है बेटा? साइनोफिलिस्ट को हम लोग बोलते हैं, एक और वर्ड इसके लिए यूज किया जा सकता है, क्या?
कैनिन, कैनिन फिलिस्ट भी यूज किया कर सकते हैं। इन दोनों का एक ही मतलब होता है क्या, डॉग के प्रति लगाव होना, कुत्तों से प्रेम, ठीक है, अ लवर ऑफ डॉग्स बोल सकते हैं, जो डॉग्स के प्रति लव रखते हैं। आपने देखा होगा सभी मोस्टली घरों में क्या होते हैं, डॉग्स रखे जाते हैं पेट, ठीक है, और उनको बहुत लगाव होता है। अगर कुछ उनको हो जाता है, बीमार पड़ जाते हैं, तो वो भी खाना नहीं खाते बच्चे, खासकर बच्चों को बहुत लगाव होता है। तो ऐसे लोगों को हम क्या बोलते हैं, सिनोफिलिस्ट बोल सकते हैं या कैनिनफिलिस्ट बोल सकते हैं या कैनिनफाइल भी बोल सकते हैं। अब ये वर्ड क्या है, इस टाइम तो ये बात नहीं कह पाएँगे कि I am a cinephile, ठीक है, ये वर्ड आप नहीं बोल पाएँगे because sign, uh, इस वर्ड का मीनिंग जो है वन हु एडमायर्स और लव चाइना और Chinese is called what, sinophile, ठीक है। ऐसे लोग जो चाइना या चाइनीज, चाइना मतलब कंट्री की बात करें और चाइनीज चाइना के लोगों से क्या करें, प्रेम करें या एडमायर्स करें कि वो लोग बहुत मेहनती हैं, ये इनोवेशन करते हैं बहुत सारी चीज़ें, और कोविड नाइन्टीन भी उन्हीं का then है, ठीक। तो एडमायर तो नहीं कर सकते, हेट कर सकते हैं अभी, ठीक है। तो ये बोलेंगे तो सिनोफाइल ये वर्ड हो जाएगा, क्लियर हो रहा है। अब एक वर्ड मैं पूछूँगा, I hope ये अगर याद कर लिए होंगे तो मैं इसको हटा दूँ थोड़ा समय के लिए, ठीक है बच्चे। जो अक्सर आपने देखा होगा अगर इंडिया की बात करें तो गोल्ड से बहुत लगाव होता है लोगों को ना, सभी घरों में क्या होता है कि सोने की अंगूठी, चैन, ये सारी चीज़ों का बहुत रिवाज है। और खासकर अगर लड़कियों की बात की जाए तो गोल्ड ज्वेलरीज उन्हें ज़्यादा पसंद आता है। तो गोल्ड लवर को हम क्या बोल पाएँगे एक शब्द में, जल्दी से बताइए, अगर याद है तो दिमाग चलाइए, अगर बता सकते हैं तो। हम्म, याद करिए, याद करिए बेटा। बोलते हैं क्रिस्टोफिलिस्ट, ठीक है, chrysophilist it means one who loves gold items, ठीक है, जो गोल्ड लवर होता है, गोल्ड की चीजें, गोल्ड आपने देखा होगा इंडिया में दो भाई हैं, ब्रदर हैं, जो पूरा गोल्ड से ही लदे होते हैं, चैन इतना सारा, ठीक है, हाथों में उनके जो शूज हैं वो भी गोल्ड, कार में गोल्ड, हर जगह गोल्ड ही गोल्ड, ठीक है, कम्बोर्ड भी गोल्ड, हर चीज़ एवरीथिंग, ठीक है। तो हम बोलेंगे क्रिस्टोफिलिस्ट, उनको क्या बोल पाएँगे बच्चे, क्रिस्टोफिलिस्ट बोल पाएँगे। तो बहुत सारे वर्ड हो सकते हैं इससे, ठीक है, बस आपको क्या करना है, याद करना है। एक लास्ट वर्ड मैं बताऊँगा और ये प्रीवियस ईयर में पूछा भी जा चुका है, आप बताइएगा इसका मीनिंग क्या है।
फिलेटलिस्ट, इसको एक शब्द में हम क्या बोल पाएंगे या इसका मीनिंग क्या है फिलेटलिस्ट का, याद है? ओके, एग्जाम में पूछा जा चुका है। एटलिस्ट बेसिकली बोला जाता है one who collect stamp paper, ठीक है, या स्टैम्प बोल सकते हैं, उनको हम फिलेटलिस्ट बोलते हैं। जो क्या करते हैं, टिकट या स्टैम्प को इकट्ठा करते हैं, जिनका शौक होता है, उन्हीं को हम फिलेटलिस्ट बोल सकते हैं। ठीक बच्चे, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, आप याद रखिएगा, बहुत बार पूछा गया है। ठीक, I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो हम, अ, नेक्स्ट वर्ड की तरफ आगे बढ़ जाते हैं। अ, नेक्स्ट रूट वर्ड हो, हो जाएगा बच्चा, अगेन हम डिस्कस कर लेते हैं, और ये वर्ड हो जाएगा, अ, बच्चे मिशो, या इसी को हम बोलते हैं मिशन। ठीक, और इस रूट का मतलब होता है, अ, टू हेट, ठीक है, नफरत करना इसकी मीनिंग होती है। जब हम किसी से नफरत करते हैं तो उसी के लिए मिसो या मिशन शब्द का यूज करते हैं। अब इस पे वर्ड है, या तो मिसो आएगा या तो मिशन, एम आई एस का यूज कर लिया जाता है। इनका मीनिंग ही होता है, क्योंकि अगर आपने फील पढ़ लिया तो इसको भी पढ़ना बहुत जरूरी है। नफरत करना, प्रेम करना, दोनों ही क्या एक दूसरे के अपोजिट हैं। ओके, अब हमें ये देखना कि इन सभी से कितने वर्ड डेराइव किए गए। ठीक बच्चे, तो पहला हम क्या करते हैं, अपने प्रीवियस वर्डों को लेते हैं, जो जो हमने पढ़ रखा है, एंथ्रोप, गाइनी, ये सब पढ़ा है ना। तो हम पहला वर्ड, अ, बात करेंगे मिसेंथ्रोप। बेटा मिसेंथ्रोप का मतलब होता है one who hates Mankind, it, uh, it's called what, misanthrope. ठीक है, जो मानव जाति से नफरत करता है, जैसे हमारा टेररिस्ट क्या है, उस, उन्हें हम बोल सकते हैं मिसेंथ्रोप। ठीक है, अब इसी में हम, अ, एक और वर्ड ले लेंगे, एक वर्ड होता है मिसेंड्रिस्ट। ठीक है, और इसका जो, अ, अब्स्ट्रैक्ट फॉर्म होता है मिसेंड्री। ठीक है, तो एंडर मिस लगा है यहाँ पे, अगर ध्यान से देखें मिस, और यहाँ पे मिस, एंथ्रोप मतलब मैनकाइंड, यहाँ पे एंडर, एंडर का मतलब मेल पर्सन, जो मेल पर्सन से नफरत करे, जैसे कोई गर्ल्स है जो पूरी समुदाय पुरुष जाति से ही नफरत करती है, ठीक है, तो उसको हम बोल सकते हैं, आ, कि she is मिसेंड्रिस्ट। ठीक है, और अगर हम केवल उसके अब्स्ट्रैक्ट नाउन को बताएं मिसेंड्री बोल पाएंगे। और जो महिलाओं से नफरत करे उसे हम क्या बोलेंगे बेटा, तो उसे हम बोलेंगे मिसोजिनिस्ट, ठीक है, ठीक है, इस वर्ड का यूज करेंगे। तो गाइनी वर्ड आप जानते होंगे, बट यहाँ पे साउंड क्या होता है, जीनी हो जाता है, जिनिस्ट, मिसोजिनिस्ट इसको प्रोनाउंस करिएगा। और मिस एम आई एस लगा हुआ है यहाँ पे, इसका मतलब हेट करना, किससे, महिलाओं से। क्लियर हो रहा है? इसी से बहुत सारे वर्ड बन जाएंगे। एक वर्ड बनता है इसका मिसोगैमी, और लेकिन अगर हम पर्सन की बात करें तो मिसोगैमिस्ट, ठीक है, ये वर्ड यूज कर लिया जाएगा। तो अब हमें समझना कि गैमी का मतलब क्या होता है बेटा। तो गैमी का मतलब होता है मैरिज। एक दिन हम डिस्कस करेंगे इसको कि गैमी का मीनिंग क्या निकलता है, विवाह, ठीक है। गैमी का जैसे मोनोगैमी क्या होता है, सिंगल मैरिज सिस्टम, और, अ, बाईगैमी क्या हो जाएगा, जिसको हम लोग बोलते हैं, अ, इलीगल भी बोला जाता है, जिसमें हम दो पत्नियों को रखते हैं। ट्राईगैमी थ्री, अ, थ्री वाइफ्स के बारे में बात करेंगे। पोलोगैमी क्या होता है, बहुपत्नी विवाह, ठीक है। बेसिकली बहुपत्नी का मतलब है कि, अ, एक से ज़्यादा शादी या बहुत सारी, जैसे लादेन को हम देख सकते हैं, बहुत सारी शादियां किया हुआ था वो, ठीक है। तो गैमी का जब भी मीनिंग आएगा तो क्या आएगा बच्चा, अ, विवाह से रिलेटेड आता है। तो हमने बोला मिसोगैमी, जो विवाह से नफरत करे, ठीक है। तो one who hates marriage is called misogamist, और ठीक है, और hatred of marriage is called what, misogamy. Hatred मतलब केवल नफरत हो किससे, हमारे, अ, शादी से, उस प्रचलन या उस फीलिंग को हम क्या बोल सकते हैं, मिसोगैमी, और पर्सन को मिसोगैमिस्ट, ठीक है। क्लियर हो रहा है? ओके, अ, आगे हम बढ़ जाएंगे। इसी में एक वर्ड हो जाएगा आपका बेटा मिसोमैटर। अगर हम इसको डिस्कस कर रहे हैं तो मिसोपैटर भी डिस्कस करना पड़ेगा हमें। और एक वर्ड हम बात कर लेंगे क्या, मिसोपेड, ये डिस्कस कर सकते हैं, ठीक है। तो बच्चे अगर हम ध्यान से देखें तो ये क्या है, आ, ऐसे जो रिलेटिव वर्ड है, मैटर का मतलब होता है, आ, मदर, ठीक है बच्चे, इसमें जो रूट काम कर रहा है, आपने सुना होगा मैटरनल अंकल, जिसको हम, आ, वो क्या बोलते हैं, मामा बोलते हैं, जो माँ से रिलेटेड होते हैं, ठीक है। और मैट्रियार्की भी मैंने बताया, जहाँ पे माताओं का शासन होता है। और मैटरनिटी का मतलब क्या होता है बच्चा, मैटरनिटी का मतलब होता है जो माँ बनने वाली होती हैं औरत, उनको हम मैटरनिटी बोलते हैं। और इसीलिए एक लीव लिया जाता है क्या, मैटरनिटी लीव, ठीक बच्चे, ओके। तो ऐसे ही हमारा पैटर होता है, तो पैटर पैटर्नल अंकल जाते हैं, चाचा को हम बोलते हैं, पिता के भाई को हम बोलते हैं, ठीक है। और हम लोग बोलते हैं पैट्रियार्की, जहाँ पे पिता ही प्रभुत्व होता है सभी का, क्लियर हो रहा है। तो पैट, आ, वहाँ पे पैटर शब्द का यूज किया कर लिया जाता है।
ओके, और पैट्रिसाइड का मतलब जानते होंगे जब पिता one who kills one's father is called patricide ठीक है? तो वहाँ पे हम पैटर शब्द का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे मिशोपैटर का मतलब होता है बेटा one who hates one's father it's called misopater और one who hates one's mother is called misomater ठीक है? और जो बच्चों से नफरत करे पेड का मतलब बेसिकली होता है चिल्ड्रेन चाइल्ड से रिलेटेड ये वर्ड है पेड इसी से पेड्रिया पेडियाट्रिस्ट बना हुआ है, ठीक है? आप जानते होंगे बच्चों के विशेषज्ञ को बोलते हैं पेडियाट्रिस्ट तो पेड का मतलब ही चाइल्ड होता है। और यहाँ पे मिसोपैड मतलब क्या हो जाएगा बच्चे? आ, बोल सकते हैं जब जो क्या करें बच्चों से नफरत करें उनके लिए इस वर्ड का यूज़ कर लिया जाता है। तो आप देख पा रहे हैं कि मिश या मिशन से बहुत सारे वर्ड क्या हो सकते हैं डेराइव किए जा सकते हैं। अगर हम इसी तरह बात करें तो कुछ वर्ड और मुझे याद आ रहा है किससे? फील से जिसका मतलब मैंने बताया था लव। एक होता है बेटा रेट्रो फ़ाइल ठीक है। रेट्रो का मतलब होता है पास्ट, जो अपने पास्ट से ही प्रेम करता है। जैसे अक्सर हम क्या करते हैं, अपने पास्ट की बातें हमेशा किया करते हैं, ठीक है। देख लीजिए यहाँ पे, तो कहते हैं कि यार बचपन में बहुत अच्छा था, और या बात करेंगे यार पिछले साल कितना अच्छा था, कोई ऐसा वायरस नहीं था, कोविड नाइन्टीन नाम की कोई चीज़ नहीं थी, हम खूब मस्ती कर रहे थे, पार्क में जा रहे थे, कुछ भी, ठीक है। तो वो आ, कुछ ऐसे लोग होते हैं जो केवल अपने पास्ट से ही लव करते हैं, प्रेजेंट में रहना ही नहीं चाहते या फ्यूचर के बारे में नहीं सोचते, तो उसी को हम क्या बोलेंगे, रेट्रोफाइल, ठीक है। और बेसिकली इसी से एक वर्ड बन जाता है हमारा क्या, फिलोमैथ भी बन जाता है बच्चा, ठीक है। वन हु लव लर्निंग, जो सीखना चाहता है, जो बहुत लर्निंग करता है, हैबिट्स पाल के रखता है, उसी को हम क्या बोलते हैं, फिलोमैथ बोलते हैं। और बेसिकली जो पुस्तक से केवल प्रेम करता है उसको हम बिबिलियोफील या हम करने वाले को बिबिलियोफाइल शब्द से डिनोट करते हैं। क्लियर हो रहा है? तो ये हमारे अलग-अलग बहुत सारे वर्ड हो गए, आप याद कर लीजिएगा इन सारे वर्ड्स को। लास्ट हम रूट डिस्कस करेंगे इसी से, ठीक है बच्चे। लास्ट हमारा क्या हो जाएगा इसमें, अगर हम बोले मिसोसॉफी क्या हो जाएगा बच्चा, एक तो और वर्ड देख लेते हैं। अभी मैंने बोला था सॉफी का मतलब क्या होता है बच्चे, विजडम। जो आ, क्या करे, हेट करे किससे, नॉलेज और वे, वन हू हेट्स, तो हम बोलेंगे मिसोफिलिस्ट, ठीक है, सॉरी मिसोसॉफिस्ट और मिसोसॉफी हेट्रेड ऑफ विजडम और नॉलेज, ठीक है। जो नॉलेज ज्ञान कहते हैं, बहुत सारे लोग अपने फ्रेंड सर्कल में ऐसे होते हैं जो ज्ञान की बातें सुनना ही नहीं चाहते, ठीक है, उनको कॉमेडी चाहिए या आलतू फालतू बातें सुनने में बहुत मज़ा आता है, ठीक है। जैसे ही थोड़ी सी अच्छी बात करेंगे उनका सिर दुखना शुरू हो जाता है, ठीक है। ऐसे लोगों को हम बोल सकते हैं, अ, मिसो, अ, मिसोसॉफी, ठीक है। ये सॉफी वर्ड विजडम को डिनोट करता है, लेकिन आप लोग ऐसे नहीं हैं, आप लोग क्या हैं, फिलोसॉफी है, ठीक है। मतलब नॉलेज, ज्ञान, जितनी बातें की जाए उतनी ही अच्छी आप लोगों को लगती है, मुझे पता है, ठीक है, क्योंकि आप अभी क्या है कि अभी तैयारी कर रहे हैं और जो भी बच्चे होंगे वो बहुत हार्ड वर्क करते हैं। कई बार तो ऐसा देखा गया है कि थोड़े एक नंबर आधे नंबर से बच्चे रुक जाते हैं, ठीक है। तो मुझे ये फील है, एक मेरा, अ, बच्चा था इलाहाबाद में, तो क्या हो रहा था कि, अ, मैं पढ़ा रहा था, बैंक पीओ का एग्ज़ाम था, ठीक है, तो, अ, उसका क्या होता था कि हर बार एग्ज़ाम निकलता रहता था और वो इंटरव्यू तक जाता था। और एक बार तो ऐसा हुआ कि जिसमें 0.50 से उसका सिलेक्शन नहीं हुआ। लास्ट SBI PO का एग्ज़ाम था, ठीक बच्चे, और, अ, उस दिन, अ, सच में बहुत अंदर से तकलीफ हो रहा था। पिछले 3 बार से उसका पेपर निकल रहा था, उस बार भी नहीं हुआ। तो ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट रहे हैं जो क्या हुए, आधे नंबर से एक नंबर से रह गए। तो उस टाइम पे क्या होता है, बहुत तकलीफ होती है। तो, अ, लगे रहें, ठीक है, हमारा ड्यूटी है पढ़ने का। ओके, लास्ट हम, अ, रूट डिस्कस करने जा रहे हैं आपसे। अ, बेटा ये है हमारा क्या वर्ड, पैथ, ठीक है। और पैथ की दो मीनिंग होती है बच्चे, एक तो मीनिंग होती है डिजीज, ठीक है बच्चा, दूसरी मीनिंग होती है फीलिंग, जिसको हम हिंदी में क्या बोल सकते हैं, बीमारी, और इसको क्या बोलते हैं बेटा, अनुभूति, ठीक है। जो फीलिंग की बात करते हैं, तो अब इसी में कंफ्यूजन होता है कि पैथ दोनों ही क्या करता है, मीनिंग को रखा हुआ है। इसकी जो मीनिंग, ये रूट हमारा हो गया, ठीक बच्चे, और ये क्या हो गया, इसकी मीनिंग हो गया, दो दो मीनिंग। अब अगर हम पैथ की बच्चे बात करें, अ, एज अ डिजीज, तो आप लोग जानते होंगे कि वर्ड बनता है इसी से क्या, पैथोलॉजी, ठीक बच्चे। तो पैथोलॉजी का मीनिंग क्या होता है बच्चा, तो हम लोग बोलते हैं, अ, study of disease is called pathology, ठीक है। जो क्या करते हैं, डिजीज को स्टडी करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं लॉजी का मतलब स्टडी हो गया, और पैथ मतलब सॉरी लॉजी मतलब स्टडी और पैथ मतलब क्या, डिजीज, ठीक है। तो स्टडी किस चीज का, डिजीज का, तो उसको हम क्या बोल जाएँगे बच्चे, पैथोलॉजी। और जो इसकी स्टडी करते हैं बच्चे उसको हम क्या बोलते हैं, उनको हम बोलते हैं बेटा pathologist. One who study disease through test, ठीक है। जैसे हम लोग क्या कहते हैं, ब्लड टेस्ट करवाते हैं, उसमें हमें पता चलता है कि हमारे अंदर कोविड नाइन्टीन वायरस है कि नहीं है, या जो भी सिम्टम्स है आते हैं, तो टेस्ट के थ्रू क्या करते हैं, एक एक्सपर्ट बताते हैं। वो कौन से एक्सपर्ट होते हैं बेटा? पैथोलॉजिस्ट होते हैं, ठीक है। तो आ, एक चीज अगर ध्यान से देखा होगा तो वाई क्या करता है, हमारे एब्स्ट्रैक्ट नाउन को दिखा रहा है, और I S T क्या कर रहा है, हमारे पर्सन्स को डिनोट कर रहा है। ऐसे ही एक वर्ड होता है हमारा साइकोपैथ। साइको, तुम साइको हो क्या? कई बार ऐसा सुना होगा, लोग बोलते हैं ना बेटा। ओके, तो साइको नाम से क्लियर है, इसको हम मेंटल एबिलिटीज बोल सकते हैं, माइंड बोलते हैं, ठीक है। बेसिकली इसका रूट ही माइंड है, ठीक है। और पैथ का मतलब डिजीज, जिसको मेंटल डिजीज हो। कितना आसान हो रहा है वर्ड याद करना। I hope आपको लग रहा होगा कि सच में यार रूट वर्ड कितना यूनिक तरीका है किसी वर्ड को याद करना, थोड़ा भी एफर्ट नहीं लग रहा है। और मेरी वीडियो एक बार आप देखेंगे सारे वर्ड अपने आप मेमोराइज हो जाएंगे, जैसे ही आपके सामने क्वेश्चन आएगा तुरंत सॉल्व हो जाएंगे। ये मुझे विश्वास है, आपको भी एक ये विश्वास धीरे धीरे आपके अंदर आ जाएगा। तो साइकोपैथ समझ गए होंगे, मेंटल डिजीज के बारे में ये डिस्कस करता है, बताता है, ठीक है। जो सफर करते हैं किससे, माइंड के डिजीज से, उसको हम बोलते हैं साइकोपैथ। क्लियर हो रहा है? अब बेटा हम फीलिंग की अगर हम बात करें तो ये फीलिंग वाले जो वर्ड है ना, जिसको हम बोल पा रहे हैं क्या, अनुभूति, ठीक है। तो इसके चार वर्ड बहुत ही फेमस हैं जिनको हम अक्सर यूज करते हैं। एक होता है हमारा बेटा सिंपैथी, वाई लग गया इसमें। एक होता है हमारा एम्पैथी, एक हमारा होता है एंटीपैथी, नाम से क्लियर हो गया होगा। और बेटा लास्ट हमारा क्या होता है, अपैथी। अगर ध्यान से देखा जाए तो इसमें चार प्रीफिक्स काम कर रहे हैं, और इसके बाद वाला वर्ड क्या हो जाएगा, पैथ और वाई लगा है जो हमारे स्टेट को बता रहा है। सेम का बेटा मतलब होता है टुगेदर, साथ साथ। जैसे क्या होता है कि कई बार हमारे पास बच्चा आता है, कहता है कि आ, सर आ, इस बार फिर मेरा दो नंबर से नहीं हुआ। हम कहे बेटा कोई बात नहीं, अगली बार तुम्हारा हो जाएगा। मतलब मेरी फीलिंग टुगेदर साथ साथ है किसके, उस स्टूडेंट के साथ। जब हमारी फीलिंग किसी के साथ होती है, ठीक है, तो उसी को हम बेटा बेटा क्या बोलते हैं, सिंपैथी, ठीक है। टुगेदर मतलब सह होता है, और आ, क्या होता है, अगर हम ध्यान से देखें इसको जोड़ दे संधि विच्छेद जो आप लोग पढ़ते हैं, श प्लस अनुभूति, तो क्या बन जाता है, सहानुभूति। ऐसे ही बना ये वर्ड, ठीक है। तो इसी को हम बोलते हैं क्या, सहानुभूति, कि उसके प्रति मेरे अंदर क्या है, सहानुभूति है। जिसके साथ आपकी फीलिंग जुड़ी हो उसी को आप सहानुभूति देंगे। ऐसा अगर मान लीजिए कोई इंसान आए बाहर से और बोले कि मेरा एग्जाम नहीं आ, मेरा क्लियर नहीं हुआ, तो आपके अंदर थोड़ी फीलिंग नहीं जगेगी, वो फीलिंग नहीं आएगी। लेकिन अगर मेरा पढ़ाया स्टूडेंट हो या, या आपके घर का कोई सदस्य हो, कोई पड़ोसी हो, तो एक सिंपैथी जनरेट होती है, ठीक है। और एम का मतलब क्या होता है बेटा, इन, अंदर, ठीक है, और इसको हिंदी में बोलते हैं एम्पैथी, ठीक है। एम्पैथी मतलब अंत अनुभूति बोलते हैं, अंत बोलते हैं अंदर, ठीक है। जब किसी के अंदर कोई फीलिंग जुड़ी हो, जैसे क्या होता है, माँ एक ऐसा नाम है जिनके अंदर एम्पैथी देखी जाती है। जैसे कई बार बच्चे क्या होता है कि हम बहुत दूर होते हैं, जैसे इस टाइम मैं इंदौर में हूँ, मेरा घर बनारस के पास में है, ठीक बच्चे। तो क्या होता है कि आ, कई बार ऐसी फीलिंग हमें भी आ, हम लोग शौक हो जाते हैं कि घर से फ़ोन आता है माँ का और कहते हैं तुम्हारी तबीयत अच्छी नहीं है क्या, तो हम कहते हैं कि हाँ मम्मी दो दिन से तो अच्छा नहीं लग रहा है। तो क्या, तो मैं पूछता हूँ कि मम्मी आपको कैसे पता चल गया, तो मम्मी कहती हैं कि मुझे कुछ महसूस हो रहा था, अजीब सा लग रहा था। उनके अंदर ही एम्पैथी है बेटा, अंत अनुभूति, मतलब कुछ कहने की जरूरत ही नहीं, अपने आप समझ में आ जाए, दैट्स कॉल्ड एम्पैथी, ठीक बच्चे। इसी को ये भी फीलिंग बता रहा है, लेकिन अंत अनुभूति के बारे में बात करता है, ठीक है। और जैसा कि नाम से क्लियर है, एंटीपैथी, एंटी का मतलब क्या था, अगेंस्ट, जो हमारे विरुद्ध में फीलिंग हो। जैसे कई बार क्या होता है, हमारे दोस्त नाम के होते हैं, कई हमारे छह सात आठ दस दोस्त हैं, ठीक है, एक तो बहुत अच्छे दोस्त होते हैं, एक ऐसे होते हैं जो आपसे जेलस रखते हैं, ईर्ष्या रखते हैं, वो हमेशा आपके सक्सेस से क्या करते हैं, आपके सामने तो पार्टी करेंगे, सब कुछ करेंगे, लेकिन जैसे ही पीछे आपको सोचेंगे यार कैसे इतना आगे बढ़ रहा है ना, उनके अंदर क्या होता है बेटा, एंटीपैथी। जैसे जब मैं क्लासरूम में रहता हूँ तो इसको बच्चों को याद कराने के लिए एक इंसिडेंट भी सुनाता हूँ कि तीन दोस्त थे, ठीक है, एक दोस्त के अंदर क्या था, एंटीपैथी था, ठीक है। तो क्या होता है कि एक दोस्त का उसके दूसरे दोस्त का एक्सीडेंट हो जाता है, तो जो थर्ड वाला एक ही जैसे अगर हम नाम ले लें, एक होता है राजू, मनोज और दिनेश। दिनेश का एक्सीडेंट हो गया तो राजू जाता है आ, किसके पास, मनोज के पास कि यार यार राजू का एक्सीडेंट हो गया, ठीक है। तो उस टाइम पे दिनेश क्या कहता है कि यार आ, सच में उसका एक्सीडेंट हो गया है, तो कहता है यार सच में चलो हॉस्पिटल चलते हैं। तो पूछता है जिंदा भी है, मरा नहीं वो, ठीक है, ऐसी बातें पूछता है, उसको लग रहा है कि मर जाए तो ज्यादा अच्छा। अच्छा वो कहता है नहीं नहीं यार मरा नहीं है अभी, आ, क्या है आईसीयू वार्ड में, अच्छा पैर और टूटा उसका, इस तरीके की बातें आ, क्या करते हैं दोस्त पूछते हैं, तो पता तो नहीं होता है। तो उनके अंदर जो बच्चे फीलिंग होती है ना, वो कैसी फीलिंग है, एंटीपैथी, ठीक है। और यहां पर ए से आपको पता होना चाहिए, ए, ए का मतलब ये होता है नॉट बच्चे, क्या होता है नॉट, जिसके अंदर कोई फीलिंग ना हो। जैसे आप लोग कहते हैं पत्थर दिल इंसान, ठीक है, दुनिया में कुछ भी हो, कोई मर जाए, जैसे पड़ोसी बगल में मर जाए, वो कहेंगे यार मटर पनीर लाओ, ठीक है, वो खाना है, मजा करते हैं पूरी तरह से। या ये सोचते हैं यार तेरह दिन बाद खाने को मिलेगा, उस दिन आ, खाना नहीं बनाना। सोचिए किसी के धन आ, घर पे कोई आ, गुजर गया है, लेकिन वो किसके पूड़ी के बारे में, सब्जी के बारे में सोच रहे हैं।
तो बच्चे आप समझ सकते हैं उनके अंदर कोई फीलिंग तो नहीं बची है। तो एपैथी ऐसे लोग होते हैं जिसके अंदर आ, कोई फीलिंग नहीं होती। तो I hope आप समझ गए होंगे कि इनका मतलब क्या कितना, और मुझे लग रहा है कि ऐसा आपको समझ में आ रहा होगा सारी चीज़ें, ठीक है बच्चे। फिर भी अगर आपको अगर ये सारे सेशन बहुत अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज़ बच्चे सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों तक ज़रूर पहुंचाएं इन इन वीडियोस को, ठीक है, और लाइक करना भूले नहीं, ठीक। इससे क्या होता है बच्चा, मोटिवेशन मिलता है आपके लिए और भी मेहनत करने का, ठीक बच्चे। तो अब क्या करेंगे, जैसा कि मैंने प्रॉमिस किया था, इससे रिलेटेड हम क्वेश्चन भी देख लेते हैं कि इन पे बेस्ड हम क्या करेंगे, 10-12 क्वेश्चन दे, देखते हैं। और जैसा कि मैंने पहले वीडियोस में नहीं किया था, तो इस वीडियोस में मैं उन चार रूट वर्ड को भी कवर करूंगा। ऑटो का मतलब सेल्फ, बायो मतलब लाइफ, ग्राफ मतलब लिखना, टू राइट, ठीक है, और लॉजी मतलब स्टडी और साइंस। इन चार वाले भी क्वेश्चन मैं ले ले रहा हूँ। और यही वजह था कि मैंने कल वीडियोज़ नहीं डाला था कि एक दिन टाइम लेके मैंने सोचा कि कुछ और अच्छा करते हैं। और बेटे हम लोग दिन रात लगे रहते हैं इसी में कि बच्चों को कैसे ज़्यादा अच्छे तरीके से प्रोवाइड किया जाए, कैसे बच्चा ज़्यादा कोरिलेट कर पाए, चीज़ें सीख पाए, ठीक बच्चे। तो पहला क्वेश्चन आ गया है स्क्रीन पे, क्या बोल रहा है बेटा, custom of having more than one wife at a times, ठीक है, at at the same time. Custom मतलब ऐसी रीति रिवाज, ठीक है बच्चा। और अगर हम थोड़ा सा इसको बड़ा कर लें तो चीज़ें और भी अच्छे से दिखेंगी। एक एक क्वेश्चन करके डिस्कस करेंगे। हमने बोला custom of having more than one wife at the same time, ऐसे रीति रिवाज जिसमें एक से अधिक पत्नी रखने का रिवाज, जैसे बा, अकबर, बाबर, बहुत सारे ऐसे हमारे पहले हिंदुस्तान में भी होते थे जो एक से अधिक पत्नियां, क्योंकि क्या होता है कोई चीज कोई भी राज जीतते थे उनके साथ उनकी पत्नियां भी साथ में आ जाती थी। तो ऐसे कस्टम, ऐसी रीति रिवाज को बच्चे क्या बोलते हैं? तो हमारे पास चार ऑप्शन है। मोनोगैमी, अगर बेटा विवाह की बात की जा रही है, वाइफ रखने की बात की जा रही है, तो जब भी आएगा तो गैमी शब्द का यूज किया जाएगा। तो मोनोगैमी, पॉलीगैमी, मैनिफेस्टो और पॉलेंड्री, ये चार हमारे पास ऑप्शन है। बेटा मोनो का मतलब क्या होता है? सिंगल होता है, और गैमी मतलब मैरिज, ठीक है, जिसको हम एकल विवाह प्रथा भी कहते हैं। इस प्रथा को एकल, सिंगल मैरिज सिस्टम, ठीक है। और यहां पर पॉलीगैमी का मतलब क्या होता है बेटा? पोली मतलब बताया था मेनी, ठीक है, जिसको बहु विवाह कहते हैं या बहु पत्नी विवाह भी कह सकते हैं इसको। तो बेटा अगर हम बात किया जाए custom of having more than one wife, अच्छा पॉलेंड्री का मतलब क्या होता है ये भी हमें समझना पड़ेगा, क्योंकि आप कहेंगे सर आप केवल आंसर बता रहे हैं और सारे वर्ड का तो मतलब ही नहीं समझा रहे, तो सारे सभी वर्ड्स का मतलब समझेंगे। एंडर हमने बताया था, एंडर का मतलब बेटा होता है मेल, ठीक है, और पोली का मतलब होता है मीनी। जब कोई औरत एक से अधिक पति रख ले, ठीक है, मिनी एंडर मतलब मेल पर्सन रखती हैं, तो उसको हम बोलते हैं पोलेंड्री, ठीक है। ऐसे कस्टम को बोलते हैं custom of having more than one husband at same time is called polyandry. ये जस्ट इसका अपोजिट हो जाता। यहां पर अगर वाइफ की जगह पे हस्बैंड होता तो हमारा option number B is correct here, ठीक बच्चे। तो जैसे अगर हम बोले द्रौपदी इज अ पोलेंड्रिस्ट, क्या बोला जाएगा? क्योंकि द्रौपदी के कितने पति थे? पांच पति, तो वो किस में आ जाएंगे? पोलेंड्रिस्ट कहलाएंगे। क्लियर हो रहा है बच्चे? और मैनिफेस्टो घोषणा पत्र, बेसिकली जब हम क्या कहते हैं राजनीति में कुछ घोषणाएं होती हैं, उस घोषणा पत्र को मैनिफेस्टो बोलते हैं, ठीक है। तो इसका, इसका तो लेना देना ही नहीं है यहाँ पे। ये तीन वर्ड थे, इसमें मोनो नहीं होगा और यहाँ पे हस्बैंड नहीं हो। बच्चे कौन सा ऑप्शन सही? सी। अब मजा आ रहा है, I hope आपको लग रहा होगा कि इसका कैसे यूज किया जाएगा। इस तरह से अगर आ, एक बार तैयारी कर गए बच्चे ना, तो मुझे नहीं लगता ओकैब आपको परेशान करेगा। और मुझे पता है कि अंग्रेजी में जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम इंग्लिश में होती है वो ओकैब सेक्शन में होती है। इसी वजह से मैंने सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट की सीरीज रोकी है। अभी पूरा लेक्चर आएगा, अभी और भी वीडियोज़ हैं उसके, ठीक है, क्वेश्चन, लेकिन बहुत सारे बच्चों का कमेंट आ रहा था, इसीलिए मैं ओकैब बनाना शुरू कर दिया हूँ। ओके बच्चे, हम आगे बढ़ जाएंगे। वन हु हेट्स वुमेन, ठीक है, जो महिलाओं से घृणा करते हैं बच्चे, उसको हम एक शब्द में क्या कर सकते हैं? आज ही पढ़ाया, बताएं, ये तो एक सेकेंड का क्वेश्चन है, कौन सा हो जाएगा बच्चे? आ, ये नो, मिसोजिनिस्ट बोलेंगे, क्यों? हेट। अच्छा बच्चा, आ, मैंने क्या बोला, आ, तुक्का लगाने की पहली बार में बात कर, तुक्का लगाना है, जैसे ही हेट दिख रहा है वैसे ही मिसो खोजिए, तो ये फील वाले वर्ड कट गए, जिसको बोलते हैं एलिमिनेशन मेथड बोलते हैं ना बच्चा, ठीक है। तो दो ही वर्ड में तो मिसो आया। अगर बच्चे अगर, अगर आप फिफ्टी फिफ्टी भी खेल गए ना, अगर किस्मत अच्छी रही तो आपको नंबर मिल जाएगा। कहते हैं वो चार अंधेरे में तुक्का लगाने से तो अच्छा है नॉलेज के दम पे तुक्का लगाएं हम। तो हम जैसे बात कर रहे थे तो दो वर्ड मिले, और अगर आपको थोड़ी सी भी काम कर गई आपका नॉलेज, तो गैमी, गैमिस्ट बोला गया है, गैमी इट्स कॉल्ड मैरिज ना, ये रिलेटेड किससे बच्चा? मैरिज से रिलेटेड वर्ड है, तो ये मैरिज तो होगा नहीं। मिसोगैमिस्ट उसको बोलते हैं जो मैरिज से नफरत, नफरत करता है, वन हु हेट्स मैरिज, ठीक है, जो शादियों से नफरत करता है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो ताउम्र शादी करते ही नहीं, मतलब शादी के नाम पे उनको आ, क्या हो जाती है, नफरत सी आ जाती है, दैट्स कॉल्ड मिसोगैमिस्ट। तो हमारा misogynist is a correct answer here, ठीक है। ओके, ये हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, list of books writing, writings of one's author, ठीक है, वन ऑथर के बारे में बात किया गया। तो बेसिकली यहां पर आप कुछ नहीं करिए, अपना रूट एक डिस्कस करिए, बुक। बेटा अगर बुक आया है तो एक आ, मैंने पिछली वीडियो में एक वर्ड बताया था बिबिलियो, ठीक है, तो बिब्लियो का मतलब क्या होता है बेटा? बुक, ठीक है। तो इसका मतलब कहीं ना कहीं यहाँ पे बिब्लियो बुक से रिलेटेड है, लिस्ट ऑफ बुक। तो बिब्लियो किस में आया है?
और writing of one author, list of book, तो कौन सा हो जाएगा बच्चा? बिब्लियोग्राफ। देखिए बिब्लियो यहाँ पे आ रहा है और ग्राफ का मतलब लिखना, ये राइटिंग की वजह से इसको आ गया और बिब्लियो की वजह से ये आ गया, एकदम सॉल्व। देखिए हम कुछ भी नहीं कर रहे, ठीक है। अच्छा, अगर देखा जाए ऑटो सेल्फ होता है, बायो लाइफ होता है, ग्राफ मतलब लिखना, आत्मकथा जिसको बोलते हैं, जब हम खुद की अपनी स्टोरी लिखते हैं, दैट्स कॉल्ड ऑटोबायोग्राफी। और बायोग्राफी जीवनी, हिस्ट्री ऑफ समवन्स लाइफ, किसी के जीवन के बारे में लिखना, दैट्स कॉल्ड बायोग्राफी। और कार्टोग्राफी, ठीक है बच्चा, तो कार्टोग्राफी का मतलब क्या हो जाएगा जल्दी से बताइए मुझे, ठीक है। थोड़ा टाइम लीजिए, इसको बताइएगा कार्टोग्राफी क्या होता है, आगे हम बढ़ जाएंगे, फिर टाइम लास्ट में हम इसको डिस्कस कर ले जाएंगे। ओके बच्चे ये देखिए, one who loves and collect postage stamp, ठीक है, अभी बताया था लास्ट में, क्या बोलते हैं बेटा, ऐसे लोग जो क्या करते हैं, कलेक्ट करते हैं पोस्टेज स्टैंप को, ठीक है, जो स्टैंप लगता था उसको पसंद करते हैं, लव करते हैं रखना, ठीक है, तो उसको हम लोग बोलते हैं फिलेटलिस्ट। क्या बोलते, अभी बताया था क्या, फिलेटलिस्ट, फील मतलब लव होता है, तो बेसिकली अगर देखा जाए तो किसमें, कि, दो ही वर्ड में तो फील आया था, ये दो वर्ड थे, ठीक है बच्चा। लेकिन बिबिलियोफिलिस्ट है जो पुस्तक प्रेमी जिसको हम लोग बोलते हैं, ठीक है, तो ये तो हो नहीं सकता है। पैट्रियट क्या होता है बेटा, जिसको बोलते हैं देश प्रेमी, ठीक है, देश, जो देश से प्रेम करता है उसको पैट्रियट कहते हैं। और पेसिमिस्ट क्या होता है बेटा, इसको बोलते हैं निराशावादी। आपने ऑप्टिमिस्ट सुना होगा, ऐसे लोग जो क्या करते हैं, आशावादी होते हैं, ठीक है, मतलब कितना भी समस्या हो हमेशा ही क्या करते हैं, पॉजिटिव बातें करते हैं। और कुछ लोग क्या होते हैं, हमेशा नेगेटिव बातें करते हैं, तो जो नेगेटिव बातें करते हैं उसी को हम पेसिमिस्ट कहते हैं। I hope समझ गए होंगे। तो इसमें करेक्ट क्या हो जाएगा बच्चा, सी हो जाएगा, आ, क्या हो जाएगा, फिलेटलिस्ट, ठीक है। ओके, स्टडी ऑफ मैनकाइंड, तो जैसे स्टडी आया बेटा तो लॉजी आएगा, पहले तो क्या आएगा बेटा, लॉजी आएगा, और मैनकाइंड के लिए क्या आएगा बेटा, एंथ्रोप आएगा। तो लॉजी और एंथ्रोप ये दोनों वर्ड लगा है, सॉल्व। देखिए कितने अच्छे सॉल्व हो रहा है, थोड़ा भी एफर्ट नहीं लगा रहे हैं, और इसी वजह से मैंने कहा कि ना क्वेश्चन से डिस्कस करेंगे तो ज़्यादा मजा आएगा आप लोगों को। अच्छा, पैथोलॉजी क्या हो जाएगा, अभी पढ़ाया था, ठीक है, इसको बोलते हैं स्टडी ऑफ डिजीज, ठीक है। और एक है फिजियोलॉजी। फिजियोलॉजी जब शारीरिक बनावट के लिए हम क्या स्टडी करते हैं जो, उसको फिजियोलॉजी कहते हैं, जिसमें शारीरिक संरचना के बारे में बात की जाती है, दैट्स कॉल्ड फिजियोलॉजी, ठीक है। और फिलोलॉजी क्या होता है, आ, कहते हैं इसको study of development of language is called philology, ठीक है। जब हम क्या करते हैं कि कैसे कोई लैंग्वेज डेवलप होता है उसको स्टडी करना, दैट्स कॉल्ड फिलोलॉजी। क्लियर हुआ? तो इसको हम नई बात करें, स्टडी ऑफ मैनकाइंड था तो एंथ्रोपोलॉजी, ठीक। ओके, पिछले वीडियोस में मैंने डिस्कस किया था कि एक रूट होता है हमारा क्या बेटा, ग्राफ, ठीक है।
जिसका मतलब होता है टू राइट समथिंग, लिखना, ठीक है। और इसी से, इससे वर्ड हमने क्या क्या बताया था, ग्राफोलॉजी, ग्राफोलॉजिस्ट, ठीक है। एक वर्ड है कैकोग्राफी, जो भद्दा लिखते हैं, और जो सुंदर लिखते हैं, जल्दी से बताइए क्या होगा, कैलीग्राफी। वर्ड आया, याद आया? पिछले वीडियो में आप देखेंगे तो ये वर्ड भी मैंने डिस्कस किया है। Calli is a root word of beauty, क्या बेटा, सुंदर, और ग्राफ मतलब लिखना, सुंदर लिखने की कला को ही हम बोलते हैं कैलीग्राफी, ठीक है। और कार्टोग्राफी क्या होता है बेटा? कार्टोग्राफी होता है बेटा जो मानचित्र बनाते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, कार्टोग्राफी, ठीक है। बेसिकली बोला जाता है the scientific study of how drawing making, drawing और मेकिंग मैप्स, ठीक है। जो क्या करते हैं बेटे, मैप्स को बनाने की कला जानते हैं। जैसे मानचित्र आप जानते होंगे ना, तो मानचित्र बनाने वाले जो बनाते हैं, लिखते हैं, उसी को हम कार्टोग्राफी कहते हैं। और सॉलिसिटस मीन्स क्या होता है, जल्दी से बताइए। सॉलिसिटस का मतलब है one who concern a lot about someone's health, that's called solicitous. ऐसे लोग जो क्या करते हैं, दूसरे का बहुत ध्यान रखते हैं। आपने देखा होगा आपके परिवार में भी कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अपने मम्मी पापा दादा दादी का बहुत ख्याल रखते हैं, दैट्स कॉल्ड सॉलिसिटस, ठीक है। सिनारियो का मतलब होता है परिदृश्य, ठीक है बच्चा, जैसे आसपास क्या चल रहा है, दैट्स कॉल्ड सिनारियो, ठीक। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। आगे हम बढ़ जाएंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, और ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, ठीक है, वन हू लव्स बुक, जो पुस्तक से प्रेम करता है उसे हम क्या कहते हैं, तो उसको हम बोलते हैं बच्चे। अच्छा ये देखिए, एग्जामिनर ने बहुत ही स्मार्ट गेम खेला है। जैसे यहाँ पे बुक की बात की गई है, सभी शब्द में बिबिलियो शब्द आ गया, इसका मतलब ये वाला जो ट्रिक है वो हमारा आप काम नहीं करेगा। अब हमें क्या करना पड़ेगा, लव वाले वर्ड्स को लेना पड़ेगा। देखिए हम क्या एलिमिनेट कर पाते हैं। तो लव बेसिकली फाइल या फील को हम लव बोलते हैं बेटा। ये वाले रूट से अगर हम काम करें तो इसमें फोबिया ये भी गलत, ग्राफ है ये भी गलत, और ये भी गलत, तो कौन सा हो जाएगा, सी सही। देख रहे हैं ना, ये आ, कह सकते हैं एक जादुई तरीका है वो क्या आपको तैयार करने का। और अभी हम दिखाएंगे कि प्रीवियस ईयर में भी कुछ बहुत सारे क्वेश्चन बने हैं, आप याद करिएगा। अगर जो आप एस्पिरेंट होंगे तो आप जानते होंगे कि इन्हीं रूट से सारे हर बार क्वेश्चन बनते हैं हमारे, ठीक है। बिब्लियोफोब क्या होता है बेटा? फोब मतलब होता है फियर, ठीक है, पुस्तक से डर, ठीक है। तो जो पुस्तक से, जैसे किताब देख के ही उसको डर लगने लगे, दैट्स कॉल्ड बिब्लियोफोब। और बिब्लियोग्राफर क्या होता है, बेसिकली लिखने वाला, पुस्तक लिखने वाले को बिब्लियोग्राफर बोल सकते हैं। और बिब्लियोफैगिस्ट बेसिकली ये भी एक तरीके का लवर ही होता है, बेसिकली लेखक को बोलते हैं, जो पुस्तक लेखक होते हैं उनके लिए बिब्लियोफैगिस्ट बोलते हैं, ठीक है, इस वर्ड का यूज किया जाता है।
बिबिलियोफेजिस्ट, क्लियर हुआ? ओके, नेक्स्ट वर्ड हम देखते हैं, love and admiration of women. बोला जाता है जिसके अंदर महिलाओं के प्रति प्रेम या क्या उदारता हो, एडमायरेशन हो, अप्रिशिएट करे, क्या बोलेंगे हम? अगर महिलाओं के बारे में बात की गई है बच्चे तो गाइनी वर्ड तो आना ही चाहिए। गाइनी किस वर्ड में आया है? एक ही वर्ड है, ठीक है, सही सॉल्व। और फील मतलब लव, गाइनी मतलब क्या हो जाएगा बेटा? वुमेन, ठीक है, तो ये हो जाएगा फिलो, फिलोजिनी हो जाएगा, इसका साउंड चेंज हो जाएगा, गाइनी से जिनी हो जाएगा। फिलोजिनी का मतलब होता है love and admiration of women. और एक वर्ड यहाँ पे आ, आया है बेटा फील हार्मोनिक, तो जैसा कि नाम से क्लियर, हार्मोनिक, हारमोनिया, ऐसे याद करिएगा। तो हारमोनियम क्या होता है? एक इंस्ट्रूमेंट, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है जो इसको संगीत से लगाओ, दैट्स कॉल हम बोल पाएंगे फील हार्मोनिक, ठीक है। और फिलोलॉजिस्ट अभी हमने बताया था, जो क्या करते हैं, स्टडी करते हैं, इनको स्टडी करना अच्छा लगता है, ठीक है, उनको हम फिलोलॉजिस्ट बोल सकते हैं। और फिलैंथ्रोपिस्ट बताया ही था, मानव प्रेमी होते हैं, ठीक। Disease that are specific to women, ठीक है। अब ये वाला जो क्वेश्चन मैंने आपसे बोला था ये आपको कंफ्यूज कर सकता है। अच्छा, गाइनी वर्ड सब में आया, इसका मतलब आ, ये वाला रूट काम नहीं करेगा। अब ये डिजीज का मतलब पैथ होता है, ठीक, पैथ और गाइनी एक साथ आया, सॉल्व। इतनी स्पीड है आप में, अगर है तो फिर फिर इस बार का जो सीजीएल है वो आपका, या जो भी एग्जाम है जिसमें वो कैब, ऐसा कोई एग्जाम नहीं जिसमें वो कैब ना पूछा जाता हो बच्चा। देखिए मैं कितना जल्दी सॉल्व किया, पलक झपकते मैंने सॉल्व किया इस क्वेश्चन को। वजह यह है कि मुझे दोनों ही रूट पता थे। डिजीज पैथ बताया था ना, पैथोलॉजी, तो पैथ आया है गायनकोपैथी, ठीक है, gynaecopathy disease that are specific to women. लेकिन आपको पता, आप कंफ्यूज बच्चे किस में होंगे जानते हैं? गायनकोलॉजी में कंफ्यूज होंगे। बेसिकली लॉजी का मतलब बेटा होता है स्टडी, नॉट डिजीज होता है, ठीक है। और गायनी का मतलब विमेन होता है, तो बोला जाए स्टडी ऑफ विमेन डिजीज की अगर हम बात करें तो जब हम अध्ययन करें तो हम गायनकोलॉजी बोलेंगे, ठीक है, जिसको हम लोग बोलते हैं महिला रोग विज्ञान, ठीक है बेटा। तो ये तो अलग हो गया, ये तो बोला कि ऐसी डिजीज को हम क्या बोलते हैं या एक शब्द में क्या बोलेंगे जो केवल विमेन से आ, क्या होता है, स्पेसिफिक होता है, तो उसको हम गायनकोपैथी पैथी बोलेंगे। एक है गाइनोफोबिया, इसका मतलब जानते हैं, फोबिया मतलब क्या होता है, डर, महिलाओं से डर, ठीक है। और गाइनकोइड, बेटा ये वाला वर्ड देख लीजिए, गाइनो वर्ड में इसको जोड़ लीजिएगा। अभी मैंने बताया आइड का मतलब क्या होता है, के जैसा, ठीक है, और गाइनी मतलब औरत के जैसा, जो कोई अगर बनावट, जैसे रोबोट की अगर हम बात करें तो रोबोट एक मेल फॉर्म में बनते हैं, एक फीमेल बनते हैं, ठीक है। आपने बहुत सारे हॉलीवुड मूवीज देखा होगा, उसमें क्या होते हैं, एक्समैन देखा होगा, उसमें रोबोट होता है जो फीमेल पूरा आकार में होता है, तो उसको गाइनकोइड बोलेंगे। क्या है, गाइनकोइड, फीमेल जैसा दिखने। और जो मानव जैसा दिखे एंथ्रोपॉइड, जो पृथ्वी जैसे दिखे, जियोइड, ठीक है, तो आइड ये एक और वर्ड क्या हो जाएगा आपका, तैयार हो जाएगा, ठीक बच्चा। ओके, आगे हम okay, again lover of women आ गया है, ठीक है। लवर ऑफ वुमेन, यहाँ पे दो वर्ड है, सेम वर्ड था इसलिए मैंने ले लिया। अब इसके ऑप्शन बदल गए हैं, ठीक है। ऑप्शन बेटा क्या है, आपको दिक्कत क्या हो जाएगा इस वाले ऑप्शन में और इस वाले ऑप्शन में दिक्कत होगा। एक वर्ड है फिलैंडर, फिलैंडर का मतलब बेटा ये होता है जो बेसिकली सेक्सुअली कहीं अट्रैक्टेड होते हैं, उनको हम बोलते हैं फिलैंडर, ठीक है। और फिलोजिनी लवर ऑफ वुमेन की बात की गई इसलिए सी हो जाएगा, ठीक है। इसमें हम ज़्यादा ध्यान नहीं देंगे, ठीक, दोनों एक ही तरह था। लैक ऑफ फीलिंग, जिसके अंदर कोई इसी तरह की फीलिंग ही ना बची हो, अभी बताया था ना, जैसे फीलिंग बच्चा आया, देखिए अगर ये आया है ना तो आप क्या करें, पैथ, और हमने इस देखिए पीटी का मतलब दया होता है बेटा, करुणा होता है, जब किसी के हृदय में दया या करुणा की बात की जाए, ठीक है। और एम्पैथी का मतलब क्या होता है, अंतानुभूति, सिंपैथी सहानुभूति। तो बेटा जिसके अंदर फीलिंग नहीं होती क्या होता है, अपैथी, ये ज्वाइंट होगा ये वर्ड, ए का मतलब नॉट होता है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, वन हु हेट्स मैनकाइंड, तो क्या हो जाएगा, मिसैंथ्रोपिस्ट, अभी बताया था, ठीक है। मिसोजिनिस्ट महिलाओं से नफरत, हेडोनिस्ट, बेटा हेडोनिस्ट क्या हो जाएगा, जल्दी से मुझे बताइए, what is the meaning of hedonist. और ये क्या पूछा, किस साल में पूछा गया है ये क्वेश्चन। हेडोनिस्ट का मतलब बेटा होता है आ, जो आनंद ही को प्रायोरिटी देता है, ठीक है। One who think about lot of pleasure, ठीक है। ऐसे लोग जो सोचते हैं कि आ, आनंद ही सब कुछ जीवन में, ठीक है, कष्ट के बारे में सोचते नहीं, उसी को हम क्या बोलते हैं, हेडोनिस्ट बोलते हैं, ठीक है। और फैटलिस्ट किसको बोला जाता है बच्चा, तो फैटलिस्ट भाग्यवादी, जो ये समझते हैं कि हम अपने कर्मों से कुछ भी नहीं बदल पाएंगे, भाग्य में होगा तो मिलेगा, अदरवाइज नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ऐसे को हम फैटलिस्ट बोलते हैं। हेडोनिस्ट आरामवादी, जो ऐसे बड़े बड़े घरों में लोग पैदा होते हैं, ठीक है, उन्होंने कभी मेहनत करना सीखा ही नहीं, कुछ जानते ही नहीं, तो उसी को हम बोल सकते हैं हेडोनिस्ट, ठीक है। ओके, नेक्स्ट आगे बढ़ जाते हैं। और ये देखिए मेंस के आए हुए क्वेश्चन है, S S C C G L mains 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 अठारह तेरह, ठीक है। तो देख लेते हैं क्या कह रहा है हमारा। और देखिए इन्हीं सारे वर्ड से लिया गया है इसको।
Okay, study of nature of God, ठीक है। अगर बेटा गॉड की बात की जाए तो आगे हम पढ़ाएँगे गॉड, अ, का जो रूट वर्ड होता है वो क्या होता है, थियो, ठीक है। और स्टडी बोला गया तो लॉजी, लॉजी और थियो कहाँ एक साथ आया, थियोलॉजी, ये करेक्ट हो जाएगा इसका, ठीक बच्चा, theology, study of, uh, study of the nature of God, ठीक है, थियोलॉजी। फिलोलॉजी जानते हैं, ह्यूमनिज्म, uh, मानवतावादी जिसको बोलते हैं, फिलोसॉफी बोलते हैं, uh, दर्शन शास्त्र, ठीक है, ये सारे वर्ड अलग-अलग हो जाएँगे। ये हमारे, अ, S S C C G L tier 2 mains में पूछा गया था, 2013 का क्वेश्चन था। आई स्ट्रॉन्ग फीलिंग, यहाँ पे, अ, टाइपिंग मिस्टेक है, ऑफ लिख लीजिएगा। I strong feeling of dislike toward someone और समथिंग, किसी के प्रति अभी बताया ना, पैथी आज पढ़ाया था। और ये देखिए ना, अ, अभी रिसेंट है 2019 का मेंस नहीं हुआ ना, 2018 के मेंस में एक क्वेश्चन पूछा गया था। तो आज जो सेशन पढ़ाया है, पिछले जो पिछली बार सीजीएल हुआ है उसके मेंस में क्वेश्चन आया। अब तो यकीन हुआ होगा ना कि जो रूट वर्ड डिस्कस किए जा रहे हैं सच में बहुत ही यूजफुल है। अगर क्वेश्चन बन रहे हैं बच्चे, और क्या होता है एसएससी के रिपीटेड क्वेश्चन आते हैं। आप देखेंगे 2013-14 में भी कुछ ऐसे ही क्वेश्चन बने हुए हैं, ठीक है। टेलीपैथी क्या होता है, जैसे आप क्या करते हैं कि हम कम्युनिकेशन करते हैं, आँख बंद करते हैं कहीं दूर पे, दूरस्थ। टेली का मतलब ये होता है दूर, ठीक है, टेलीफोन इसी से बना है। टेलीविजन, जब दूर से कोई चीज़ दिख ले, विजन कर ले, दैट्स कॉल्ड टेलीविजन। तो टेली का मतलब दूरस्थ होता है, जब दूर से। पहले क्या होता है कि जैसे महाभारत वगैरह में दिखाया गया होगा कि दूर से श्री कृष्ण जी क्या करते थे, किसी से कन्वर्सेशन कर लेते थे या वो जान लेते थे, दैट्स कॉल्ड टेलीपैथी, ठीक है। ओके, अब लास्ट क्वेश्चन हमारे पास है, क्वेश्चन नंबर 15, और ये भी बेटा, एंटोनिम्स पूछा गया था, एसएससी सीजीएल मेंस में पूछा गया 2018 में। ये क्या था बेटा, इम्पैथी। और इम्पैथी का मुझे क्या बताना था, इसका एंटोनिम्स मतलब सिनोनिम्स नहीं बताना है कि इसके अगेंस्ट में हम क्या। तो बेटा अगर इम्पैथी का मतलब अंतानुभूति होता है, कहीं ना कहीं ये पॉजिटिव मीनिंग है। तो अगर पॉजिटिव मीनिंग है, जैसे वार्मथ का मतलब क्या होता है, गर्मी भी होती है, और इसका मतलब गर्म जोशी से स्वागत करना भी होता है। और एप्रिसिएशन का मतलब क्या होता है बेटा, एप्रिसिएशन का मतलब होता है जब हम किसी की, अ, क्या करें, प्रशंसा करें। तो ये सब पॉजिटिव वर्ड है, और ये भी पॉजिटिव है, कटेंगे। सिंपैथी, ये भी पॉजिटिव वर्ड है। और एपैथी जिसके अंदर कोई फीलिंग ही नहीं बचती है, तो एम्पैथी और एपैथी इसका एंटोनिम्स बन जाएगा। ये तीनों वर्ड्स कट जाएँगे।
ठीक बच्चे, तो आज का सेशन यहीं, यहीं तक हम मैं समाप्त करूंगा। अब नेक्स्ट मैं कुछ और वीडियोज़ आपके लिए बनाऊंगा, तब तक के लिए हम क्या करेंगे बच्चे, आप खुश रहिए, ठीक है। और बच्चे एक चीज़ ज़रूर करिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए अगर आप चाहते हैं कि ऐसे तरह वीडियोस चले, ठीक है। और लाइक करना मत भूलिए बच्चे, और अपने दोस्तों को शेयर करिए जो भी एसएससी एस्पिरेंट हैं, स्टेट लेवल की तैयारी कर रहे हैं या बैंक के स्टूडेंट हो, ठीक है, तो वो तैयारी करें। अब मैं क्या करूँगा, आगे बहुत सारे क्वेश्चन डिस्कस करने वाला हूँ चैप्टर वाइज, इससे भी बहुत बेनिफिट मिलेगा। और आप घर पे बैठे होंगे, ठीक है, हो सकता है थोड़े बोर हो रहे होंगे बच्चे, ये सब पढ़ लीजिए, टाइम थोड़ा यूटिलाइज हो जाएगा, ठीक है। तो लाइक करना मत भूलिएगा बच्चे, ठीक। चलिए, थैंक यू, कीप स्माइलिंग।